How much longer? How much longer will the will of five members continue to override the collective voice of 188 member states? लिए भारत कमिशन लगातार जारी है उनसे में अपनी एंट्री पकी करने के लिए भारत के विदेश मंत्री एस जय शंकर ने पी फाइफ नेशन के सामने अपनी मांगो को रखते हुए कहा कि भारत की बातों पर अगर गोर नहीं किया तो भारत संगठन से क्वेट कर जाएग दोस्तों अब एक बार फिर से भारत ने G20 मीटिंग से UNSC को लेकर अपनी बात रखी और कहा कि UNSC की मौझूदा हालात को सुभारा नहीं गया तो इस संगठन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा और इस संगठन में भारत का रहने का भी कोई मतलब नहीं होगा दोस्तों UNSC में भारत ने क्या कुछ कहा और क्या कुछ भारत ने अब नई बात रखी ये सारी बात हम आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले आप वीडियो पर अपने एक लाइक जरूर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आपको बताते हैं UNSC को लेकर क्या नई खबर आई बिश्व के दो बड़े संगठोनों पहर उठा भारत की स्थाई सीट का मसला भारत ने किया सुरक्षा परिशद में स्थाई सीट का जोड़दार तरीके सितावा दोस्तों भारत ने दो बड़े वैश्व कोटनीतिक मंचों पर संयुक्ते राश्टर में सुधारों और अपनी स्थाई रूप से एंटरी का मुद्दा उठाया एक तरफ तो राई सीना डालॉग के मंच पर भारत के विदेश मंत्री एस जैशंकर ने स्युक्ते राश्टर सुरक्षा परिशद में सुधार का मुद्दा उठाया तो वहीं विदेश राश्टर मंत्री वी मुर्ली धरन ने रियोडी जैनेरियो ब्राजील में जी ट्वेंटी संगठन के विदेश मंत्रियों के बैठक में जोरदार तरीके से मुद्दे को आके बढ़ाया गुरुवार को भी एस जैश्वंकर ने राइसीना डायलॉग के मंच से संयुक्तिराश्टर में सुरक्षा का मुसला उठाया था राइसीना जालाओ के एक सत्र में परिचर्चा के दोरान विदेश मंत्री ने एक तरफ संयुक्त राष्ट में सुधार और इसमें विकास शील देशों के सही हिस्सदारी मिलने की बात को गम भीरता से रखा तो वहीं हलके फुल के अंदाज में अंतराष्ट्री क्रिकेट की रैंकिंग और भारती क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की फॉर्मूले के आधार पर भी इसका समधान निकालने की बात कही एक दिन पहले ही इसी मंच पर एक अन्य सत्र में विदेश मंत्री ने सेयुक्तिराष्ट्र सुरक्षा परिशद में सुधार की सहमती बनाने पर अंतराष्ट्री खेल होने की बात कही दरसल संयुक्ते राष्ट के मौझूदा प्रवधान के मताविक सुधार पर विचार के लिए भी पहले आम सहमती बनाने की जरूरत है इसे ही सुधार की राह में सबसे बड़ी बाधा माना जा रहा है बातों के करम में जैश्वंकर ने भारत की G20 एधेक्षता का जिक्र किया और बताया कि कैसे अफरीकी यूनियन को इसमें स्थाई सदसी के दोर पर शामिल किया गया विदेश मंतरी ने कहा कि अगर G20 का विस्तार किया जा सकता है तो स्थाई सदसीता भी बढ़ाई जा सकती है विदेश मंतरी एस जैश्वंकर ने भी हाल ही में कहा कि भारत को स्थाई स्थाई सीट जरूर मिलेगी उन्होंने कहा था कि यूनसी में सीट का मिलने का मुझे सौ फीसद यकीन है चीन की ओर से आने वाली अर्चन की ओर इशारा करते हुए उन्होंने कहा था कि हम वहां पहुंचेंगे लेकिन इसे आसानी से हासल नहीं कर पाएंगे क्योंकि दुनिया प्रतिस बर्धा से भरी है और कुछ ताकतें हमें रोकना चाहती है बताएं कि वर्तमान में UNSC के पाँच स्थाई सदस्य चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन और अमेरिका है और यहां केवल स्थाई सदस्य के पास ही किसी प्रस्ताओं पर वीटो करने की शक्ती होती है ऐसे में भारत स्थाई सीट चाता है, लेकिन उसका स्थाई सदस्य स्था में सबसे बड़ी अर्चन चीन बना हुआ है या होता है UNSC में वीटो पावर का मिलना United Nations Security Council के जिन पाँच देशों के पास वीटो पावर है, उनके पास ये शक्ती होती है कि वो किसी भी प्रस्ताओं पर रोक लगा सकते हैं वीटो पावर वाले देश किसी भी प्रस्ताओं के खिलाफ हैं और वो नहीं चाहते कि वो पारित हो, तो इसके माध्यम से वो अपनी नामुन्जूरी को सामने रख सकते हैं वो प्रस्ताओं को अस्विक्रत करते हैं, वीटो पावर से यूएन काउंसिल के माहसाचीव के चैन को भी रुका जा सकता है स्विक्ति राष्टो चाटन में पर्मानेंट और नौन पर्मानेंट मेंबर्स के बीच वीटो पावर सबसे बड़ा और महत्वपून अंतर है भारत के लिए लगतार इस तरह की बाती होती हैं कि उसे वीटो पावर मिलनी चाहिए जिन पाँच देशों के पावर है उनमें चार का माना है कि भारत को ये शक्ति मिलनी चाहिए और वो 27 सदस्य बनने का हकदार है अलाकि चीन यूएन में भारत की 27 सदस्य बनने का विरोध करता है वीटो पावर के लिए सभी 5 देशों की सहमती जरूरी है अगर किसी देश को वीटो पावर हासिल करना है तो उसे 5 27 सदस्यों की सहमती के अलावा बाकि 10 अस्दस्यों में से 4 और की सहमती चाहिए होगी इसके साथ ही वीटो पावर हासिल करने की इच्छा रखने वाले देश के आर्थिक स्थिती मजबूत होनी चाहिए वो इतना सक्षम होना चाहिए कि जरूरत पढ़ने पर अन्य देशों की मदद कर पाए ऐसे में कह सकते हैं कि भारत को वीटो पावर मिले इसमें सबसे बड़ा रोला चीन ही है भारत लगातार UNSC में सुधार का मुद्दा उछाता रहा है इसमें इस्थाई सदसियों की संख्या बढ़ाने की मांग भी बढ़ रही है भारत के लावा ब्राजील, दक्षिन अफ्रीका, जर्मनी और जापान UNSC की स्थाई सदसिता के प्रबल दाविदार है विदेश मंत्री एस जैशंकर कह चुके हैं कि भारत सुरक्षा परिशत का इस्थाई सदसियों बने एक मजबूत मामला है परिशत में सुधार किया अवशक्ता पर व्यापक वैश्वक्त समती है क्योंकि ये दुनिया की वास्तविक्ताओं को नहीं दर्शाता दुनिया में लगातार बट रही है भारत की ताकत इकोनोमी से लेकर रक्षाक शेत्र तक बज रहा भारत का टंका हाल ही में भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी एकोनोमी बना है ये जगा हमें उस ब्रिटेन को पचाल कर मिली जिसने लंबे समय तक हम पर राज किया सबसे तेजी से बढ़ती अर्थ वेवस्ता बनने के साथ ही ग्लोबल पिक्चर तेजी से बदली जो देश हमें पूछते तक नहीं थे वे बड़े आयोजन में हमें न्योता देने लगे यानि कि अब गेंध हमारे पाले में है लेकिन इसके बाद भी कहीं कुछ अटका है कई ऐसे ग्रुप हैं जिनका सदस्य चीन तो है लेकिन भारत नहीं से उतिराष्ट्र सुरक्षा परिशद ऐसा ही एक नाम है इसे दुनिया में सबसे ताकतवर बाडी माना जाता है जिस पर अंतर राष्ट्रिय शान्ती और सुरक्षा पक्की करने और यूएन चार्टर में किसी भी बदलाव को मनजूली देने की जिम्मेदारी है ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि सीधा असर दुनिया के हर देश पर परता है माना तो यहां तक जाता है कि इस बॉडी के जरिये वोल्ट बैंक जैसी संस्थाओं पर भी असर डाला जा सकता है अगर यूएन के बात करें तो इसके कई सब गुरुप हैं और इन ही में से एक है सेयुत राष्ट्र सुरक्षा परिशन जो यूएन की सबसे पावरफुल शाखा है काउंसिल में 15 सदसियों की जगह है यूएनसी की मेंबर्शिप दो तरकी होती है स्थाई और अस्थाई केवल पाँच ही देश इसके पर्मानेंट सदसिय है अमेरिका, ब्रिटेन, रूस, फ्रांस और चीन इसके अलावा दस ऐसे देश सदसिय होते हैं जो हर दो साल में बदल जाते हैं पाँच सदसियों के पाद सारी ताकत है ये कह सकते हैं कि यही देश इस ग्रूप के करता धरता है वे तैय करते हैं कि दो साल के लिए किन देशों को बुलावा भीजा जा सकता है या किन हे जगह कतई नहीं मिलनी चाहिए भारत अब तक आठ बार इस कलब का नौन पर्मानेंट मेंबर रह चुका है बीते साल ही उसकी सदसिता खत्म हुई लेकिन अब UNSC की तस्वीर में कुछ नया हो सकता है असल में भारत लंबे समय से इस बात पर जोड देता रहा कि ग्रूप में पर्मानेंट सदसियों की संख्या बढ़नी चाहिए क्योंकि जब से ये ग्रूप बना तब से अब तक कई देश काफी ताकतवर हो चुके है भारत एक तरह से अपनी बात कर रहा था देश मंत्रियास जैशंकर ने खुद कहा कि देश जल्द ही सुरक्षा परिशत का इस्थाई सदसिय बनना चाहता है इस बात के लिए UNSC के चार सदसिय भी काफी कोशिश कर रहे हैं लेकिन हर बार पांचवा मेंबर चीन इसमें अलंगा लगाता है दरसल ग्रूप में कोई भी प्रस्ताव पास करने के लिए सभी इस्थाई देशों का समर्थन जरूरी है इधर भारत UNSC में अपने साथ जापान को भी लाना चाता है चीन को इस पर भारी आपती है क्योंकि जापान से भी उसके रिष्टे अच्छे नहीं है अमेरिका के बात करें तो वैसे तो अमेरिका हमारा करी भी दिखता है लेकिन ये मामला हाथी के दांतों वाला हो सकता है कई बार दाभी जवान से उसने भारत की स्थाई सदस्यता का विरोध किया उसके पास तरक ये था कि हम परमानू अप्रसार संधी एन पीटी का हिस्सान नहीं है और नियूकलियर ताकत जुटा चुके हैं वो भी अमेरिका के टोकने के बावजूद कहीं न कहीं उसे ये बात अख़टी रही हाला कि दोस्तों देखने वाली बात होगी कि भारत इस साल किस तरह से संगठन का हिस्सा बनता है खेर इस बारे में आपका क्या कुछ कहना है आपकी राय क्या है हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं धन्यवाद